नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में हमारा जो टॉपिक हमने स्टार्ट किया था मध्य प्रदेश के राष्ट्रीय उद्यान एवं अभ्यारण्य, तो उसी से संबंधित हमारा यह जो है पार्ट टू है। इसके पहले अगर आपने आपने इस वीडियो से संबंधित या इस टॉपिक से संबंधित हमारा पार्ट वन नहीं देखा हो तो उसे भी जरूर देखिएगा। साथ ही इस वीडियो में जो है आप लास्ट तक बने रहिएगा और वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा और इसी प्रकार के MP GK के वीडियो डेली पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करिएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की और सबसे पहले जो हमारा पहला क्वेश्चन है उसको यहाँ पर डिस्कस कर लेते हैं। तो हमारा आज के इस वीडियो का पहला क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश का कौन सा अभ्यारण्य जंगली भैंसे के लिए भैंसे के लिए राष्ट्रीय उद्यान हेतु प्रस्तावित है। चार ऑप्शन है पन्ना, सिंगोटी, नौरादेही या बगदीरा। तो इसका आपका जो सही जवाब बनता है वो बनता है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान जंगली भैंसों के हेतु राष्ट्रीय उद्यान हेतु आपका प्रस्तावित है। मध्य प्रदेश में पन्ना स्थित जो गंगऊ अभ्यारण्य है उसको जंगली भैंसा के लिए राष्ट्रीय उद्यान के रूप में विकसित किए जाने हेतु प्रस्तावित किया गया है। तो देखिए यहाँ से भी क्वेश्चन बनता है कि गंगऊ अभ्यारण्य जो है आपका कहाँ पर स्थित है, तो मध्य प्रदेश के पन्ना जिले में आपका स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य में बब्बर शेरों को स्थानांतरण करने की योजना आपकी बनाई गई है। चार ऑप्शन है रातापानी अभ्यारण्य में, पालमपुर अभ्यारण्य में, ओरछा अभ्यारण्य में या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन बी कूनो पालमपुर जो अभ्यारण्य है यहाँ पर बब्बर शेरों को स्थानांतरित करने की योजना बनाई गई है। सॉरी, अब जो है जो है आपका राष्ट्रीय उद्यान बन चुका है तो इसको राष्ट्रीय उद्यान कहना ज़्यादा उचित होगा। देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। तो मध्य प्रदेश के जो कूनो पालमपुर अभ्यारण्य या राष्ट्रीय उद्यान श्योपुर में गुजरात के गिरी उद्यान से एशियाई शेर या बब्बर शेरों को स्थानांतरित कर बसाने की योजना पर जो है आपका विचार किया जा रहा है। साथ ही देखिए हाल ही में हमने जो है जो मध्य प्रदेश का करंट अफेयर्स था वहाँ से जो है क्वेश्चन बनता है कि हाल ही में ये जो कूनो पालमपुर राष्ट्रीय उद्यान है यहाँ से जो है आपके दक्षिण अफ्रीका से छः चीते लाने भी जो है आपका जो है केंद्र सरकार के द्वारा इसकी मंजूरी दे दी गई है। तो इस प्रकार से भी क्वेश्चन आ सकता है कि हाल ही में मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में दक्षिणी अफ्रीका से छह चीते लाना जो है आपका प्रस्तावित है या लाए जा रहा है। तो यह भी आपका इसका भी राइट आंसर बनेगा कूनो पालमपुर राष्ट्रीय उद्यान। और यह आपका कहाँ पर है, तो यह मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले में स्थित है और इसे राष्ट्रीय उद्यान का आपका दर्जा कब कब दिया गया, तो वर्ष 2018 में इसको जो है राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा आपका मिला है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में कृष्ण कृष्ण मृगों की बहुतायत है। चार ऑप्शन है सतपुड़ा, पेंच, बांधवगढ़ या उपरोक्त में से कोई नहीं है। तो ऑप्शन बी पेंच जो राष्ट्रीय उद्यान है आपका यहाँ पर राइट आंसर बनता है। मध्य प्रदेश के पेंच राष्ट्रीय उद्यान में कृष्ण मृगों की संख्या सर्वाधिक है। यह उद्यान प्रोजेक्ट टाइगर में भी जो है आपका शामिल कर दिया गया है। और पेंच राष्ट्रीय उद्यान आपका कहाँ पर स्थित है, तो यह जो है मध्य प्रदेश के दो जिलों में आपका फैला हुआ है। सिवनी और जो छिंदवाड़ा जिले हैं वहाँ पर जो है आपका पेंच राष्ट्रीय उद्यान जो है फैला हुआ है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन आपके लिए बन सकता है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में हालो घाटी तथा बंजर घाटी आपकी स्थित है? चार ऑप्शन है कान्हा किसली, बांधवगढ़, सतपुड़ा या संजय। तो इसका आपका राइट आंसर बनता है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान या कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में हालो घाटी तथा बंजर घाटी आपका स्थित है। कैप्टन जे पारसनाथ ने अपनी पुस्तक हाईलैंड ऑफ सेंट्रल इंडिया में हालो घाटी का वर्णन किया था तथा ब्रांडेन ने बंजर घाटी का, जो अब दोनों ही कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान के अंतर्गत आती है। तो यह कहाँ पर स्थित है? तो यह कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में आपकी स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान का पुराना नाम डुबरी राष्ट्रीय उद्यान था? चार ऑप्शन है कान्हा किसली, बांधवगढ़, संजय या सतपुड़ा। तो जो संजय राष्ट्रीय उद्यान है इसका पुराना पुराना नाम आपका डुबरी राष्ट्रीय उद्यान था, या कई बार आपको सुनने में भी आया होगा संजय संजय डुबरी राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका जो पुराना नाम था आपका डुबरी था। तो आइए देख लेते हैं इससे जुड़ी जानकारी। मध्य प्रदेश के विभाजन से पूर्व सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान संजय राष्ट्रीय उद्यान था। तो देखिए एक यहाँ पर हमारा जो इम्पोर्टेंट फैक्ट है वह भी कवर होता है कि यहाँ पे अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि मध्य प्रदेश के विभाजन से पहले मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था, तो यह आपका संजय गांधी सॉरी संजय राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान था विभाजन के पहले, और इसका पुराना नाम आपका डुबरी था। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन यहाँ पर। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश में जंगल गलियारा योजना के तहत किन दो राष्ट्रीय उद्यानों को जोड़ने पर आपका विचार हुआ है? चार ऑप्शन है बांधवगढ़, कान्हा किसली, कान्हा सतपुड़ा, पन्ना माधव, माधव बांधवगढ़ या माधव। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन है बांधवगढ़ और कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यानों में जो है जंगल गरिया गलियारा योजना के तहत जो है इन दोनों को जोड़ने का जो है आपका प्रस्ताव रखा गया है। मध्य प्रदेश में जंगल गलियारा योजना में बांधवगढ़ तथा कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यानों को एक सक्रिय पट्टी द्वारा सर्वप्रथम जोड़े जाने का प्रस्ताव आपका रखा गया है। इस प्रकार यह का यह जो है देश में पहला प्रयास आपका किया गया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश की पहली वन नीति आपकी कब बनी थी? चार ऑप्शन है उन्नीस सौ बावन, उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ छियासी या दो हज़ार पाँच। तो इसका आपका राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन है उन्नीस सौ बहत्तर में मध्य प्रदेश की वन नीति आपकी जो है बनी थी। मध्य प्रदेश शासन ने अपनी पहली वन नीति सन उन्नीस सौ बावन में जो है आपकी घोषित की गई थी। सॉरी यहाँ पर क्या आंसर बता दिया, हाँ उन्नीस सौ बावन ही जो है आपका यहाँ पर राइट आंसर बनता है, शायद उन्नीस सौ बहत्तर यहाँ पर मैंने बोल दिया है। तो इसका राइट आंसर बनेगा कि मध्य प्रदेश शासन ने अपनी पहली वन नीति सन उन्नीस सौ बावन में जो है आपकी घोषित की गई थी। इसके ठीक वर्षों बाद प्रदेश सरकार ने दूसरी वन नीति दो हज़ार पाँच में जो है आपकी घोषित की गई। तो पहली जो उन्नीस सौ बावन में आई थी उसके तिरपन वर्षों के बाद दो हज़ार पाँच में जो है आपकी मध्य प्रदेश की दूसरी वन नीति आई है। तो यहाँ दोनों से क्वेश्चन बन सकता है, पूछा जाए कि मध्य प्रदेश की पहली वन नीति कब आई थी, उन्नीस सौ बावन में आई थी। दूसरी वन नीति आपकी दो हज़ार पाँच में आई थी। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि वर्तमान में मध्य प्रदेश के वन मंत्री कौन है, तो उनका नाम है आपका विजय शाह।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के किस अभ्यारण्य में एशियाई सिंह का संरक्षण प्रजनन केंद्र आपका खोला जाएगा? चार ऑप्शन है पालमपुर, कुनो, गंगोह या दुर्ग। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है कुनो में जो आपका एशियाई सिंह का संरक्षण प्रजनन केंद्र जो आपका खोला जाएगा। मध्य प्रदेश के श्योपुर जिले की विजयपुर तहसील में स्थित उत्तर विंध्य पर्वत श्रेणियों के बीच स्थित कुनो वन्य प्राणी अभ्यारण्य में पच्चीस हेक्टेयर भूमि भूमि में संरक्षण प्रजनन केंद्र का निर्माण जो है आपका किया जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? चार ऑप्शन है कान्हा किसली, माधव राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ या पन्ना राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान है। बात करें इसकी तो वन्य के वन्य जीवों के संरक्षण के लिए राष्ट्रीय उद्यान स्थापित किए जाते हैं। इसी दृष्टि में मध्य प्रदेश में पहला राष्ट्रीय उद्यान कान्हा किसली 1955 में आपका स्थापित किया गया था और फिर अन्य राष्ट्रीय उद्यान आपके स्थापित हुए हैं। तो 1933 में इसे अभयवन बनाया गया था, साथ ही 1955 में जो है इसकी स्थापना की गई। उन्नीस सौ चौहत्तर में इसे जो है टाइगर प्रोजेक्ट के अंतर्गत शामिल किया गया। प्रदेश का एकमात्र ऐसा राष्ट्रीय उद्यान जिसका अपना अपना खुद का शुभंकर है भूरा द बारहसिंगा, और इसको किसने तैयार किया है? तो रोहन चक्रवर्ती के द्वारा इसको तैयार किया गया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमारा है कि बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान किस वर्ष में आपका स्थापित हुआ था? तो सबसे पहले बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में आपका स्थित है। और आपकी जानकारी के लिए बता दें इसकी स्थापना सन उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी। ऑप्शन भी हमारा यहाँ पर राइट आंसर बनता है। बत्तीस पहाड़ियों से घिरे उमरिया जिले में स्थित बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान की स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में हुई थी तथा उन्नीस सौ तिरानवे में इसे प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आपका शामिल किया गया। तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? उमरिया में स्थित है। 1968 में इसकी स्थापना हुई थी। प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत 1993 में इसे शामिल किया गया। बत्तीस पहाड़ियों से घिरा हुआ आपका राष्ट्रीय उद्यान है। सर्वाधिक बाघ घनत्व भी जो है आपका बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान में ही पाया जाता है। चरण गंगा जो नदी है आपकी कहाँ से निकलती है? तो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान से ही जो है आपकी गुजरती है। देखते हैं यहाँ पर अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को किस वर्ष टाइगर प्रोजेक्ट योजना में आपका शामिल किया गया? चार ऑप्शन है उन्नीस सौ अस्सी, उन्नीस सौ तिरानवे, उन्नीस सौ चौरानवे या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन सी जो है हमारा राइट आंसर बनता है। 1994 में जो टाइगर प्रोजेक्ट योजना है उसके अंतर्गत पन्ना राष्ट्रीय उद्यान को आपका शामिल किया गया था। बाघों के संरक्षण के लिए केंद्र सरकार द्वारा संचालित प्रोजेक्ट टाइगर योजना मध्य प्रदेश के छह राष्ट्रीय उद्यानों में लागू है। सर्वप्रथम कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में लागू की गई थी, जबकि वर्ष 1994 में पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में यह जो योजना है आपकी लागू की गई। तो सीधा सा सवाल यहाँ पर है कि पन्ना राष्ट्रीय उद्यान में प्रोजेक्ट टाइगर योजना आपकी कब लागू की गई? तो 1994 में आपकी लागू हुई थी। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के प्रथम जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान का क्षेत्रफल कितना है? तो आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जो जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है यह कहाँ पर स्थित है? तो मध्य प्रदेश का जो प्रथम जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान है यह मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले में स्थित है और इसका कुल क्षेत्रफल आपका कितना है? तो इसका जो कुल क्षेत्रफल है आपका zero point two seven kilometre है। इतने ही क्षेत्रफल में जो मध्य प्रदेश का पहला राष्ट्रीय उद्यान या जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका फैला हुआ है।
देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी। तो मध्य प्रदेश के प्रथम जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान डिंडोरी जिले में स्थापित है। इसका क्षेत्रफल 0.27 वर्ग किलोमीटर है, जो कि प्रदेश का सबसे कम क्षेत्रफल वाला राष्ट्रीय उद्यान है। और 1968 में इस उद्यान को भूतल जीवाश्म में जो है रखे जाते हैं और 1968 में ही जो है आपके इसकी स्थापना की गई थी। साथ ही इसे जो है घुघुआ नेशनल पार्क के नाम से भी जो है आपका जाना जाता है। तो अगर इस प्रकार से भी क्वेश्चन आता है तो आप कंफ्यूजन मत होइएगा। मध्य प्रदेश का प्रथम राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है? मध्य प्रदेश का प्रथम जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? डिंडोरी में स्थित है। क्षेत्रफल जीरो दशमलव दो सात किलो दो सात वर्ग किलोमीटर। स्थापना उन्नीस सौ अड़सठ में घुघुआ नेशनल पार्क के नाम से भी इसको जाना जाता है और डिंडोरी जिले में आपका आता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में नवीन ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान आपका किस जिले में स्थित है? तो चार ऑप्शन है यहाँ पर है, खंडवा, खरगोन, हरदा या इंदौर। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है खंडवा जिले में जो आपका ओंकारेश्वर राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका स्थित है। चलिए देखते हैं हमारा इससे जुड़ी जानकारी देख लीजिए। वर्तमान में मध्य प्रदेश में आपके बारह राष्ट्रीय उद्यान है। नवीन प्रस्तावित राष्ट्रीय उद्यान ओंकारेश्वर खंडला जिले खंडवा जिले के अंतर्गत आता है और इसका क्षेत्रफल की बात करें तो दो सौ तिरानवे वर्ग किलोमीटर में जो है ये आपका फैला हुआ है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हमें हमें दिया गया है कि निम्न अभ्यारण्यों को उनके जिलों के साथ सम्मिलित कीजिए। एक तरफ जो है हमें अभ्यारण्य दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनके जिले दिए गए हैं, तो आइए इनको सम्मिलित कर लेते हैं। तो बात करें रातापानी अभ्यारण्य कहाँ पर आता है, तो यह आपका रायसेन जिले में आता है। सैलाना अभ्यारण्य की बात करें तो यह जो है आपका रतलाम जिले के अंतर्गत आता है। गंगौ राष्ट्रीय गंगौ अभ्यारण्य की बात करें तो यह आपका ग्वालियर में आता है। वहीं बोरी की बात करें तो यह आपका होशंगाबाद के अंतर्गत आता है। तो चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। रातापानी अभ्यारण्य आपका रायसेन जिले में है, सैलाना जो है आपका रतलाम में है, गंगौ अभ्यारण्य आपका ग्वालियर में स्थित है, वहीं जो बोरी अभ्यारण्य आपका होशंगाबाद जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन है इको पर्यटन का संबंध किससे है? चार ऑप्शन है, पर्यावरण से, समुद्री सैर से, प्रतिध्वनि से या पद यात्रा से। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है ऑप्शन है इको पर्यटन का संबंध पर्यावरण से है। अगला क्वेश्चन, इको पर्यटन मूल रूप से पर्यावरण अनुकूल गतिविधियां है जो पर्यावरण संरक्षण के साथ पर्यटन विकास पर भी जो है आपके आपका बल देती है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर मध्य प्रदेश शासन द्वारा वन्य जीव संरक्षण अधिनियम कब लागू किया गया? चार ऑप्शन यहाँ पर है, उन्नीस सौ इकहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ चौहत्तर में या फिर उन्नीस सौ बहत्तर में। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है ऑप्शन बी, मध्य प्रदेश शासन द्वारा वन्यजीव संरक्षण अधिनियम जो है आपका कब लागू किया गया? तो उन्नीस सौ तिहत्तर में इसको लागू किया गया था। इस अधिनियम के लागू होने के बाद राज्य में बारहसिंगा, शेर व चितौला की जो संख्या है उसमें वृद्धि हुई थी। बारह बारहसिंगा की संख्या में मध्य प्रदेश के बाद मध्य प्रदेश शासन ने एक नवंबर उन्नीस सौ इक्यासी को उसे राजकीय पशु जो है आपका घोषित किया था। यह अधिनियम राष्ट्रीय स्तर पर उन्नीस सौ बहत्तर में बना, जबकि मध्य प्रदेश में उन्नीस सौ तिहत्तर में आपका लागू हुआ था। तो मध्य प्रदेश का राजकीय पशु कौन सा है? तो वह है आपका बारहसिंगा। वहीं अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मध्य प्रदेश का जो राष्ट्रीय मध्य प्रदेश का जो राजकीय पक्षी है तो वह कौन है? तो शाह बुलबुल जो है आपका मध्य प्रदेश का राजकीय राजकीय जो है आपके पक्षी है। देखते हैं यहाँ पर हमारा अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है मध्य प्रदेश के कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य में जो है आपका प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत इनको शामिल किया गया है, या मध्य प्रदेश के कितने राष्ट्रीय उद्यान अभ्यारण्य प्रोजेक्ट टाइगर में आपका शामिल है? तो इनकी संख्या आपके सात है, जिनमें से छः तो आपके राष्ट्रीय उद्यान है और एक है आपका अभ्यारण्य। और अभ्यारण्य कौन सा है? तो रातापानी अभ्यारण्य इसके अंतर्गत आपका शामिल है। चलिए देख लेते हैं इनसे जुड़ी कुछ और जानकारी। तो सन उन्नीस सौ तिहत्तर से प्रारंभ हुई प्रोजेक्ट टाइगर योजना के तहत मध्य प्रदेश के अब तक राष्ट्रीय उद्यान, छह राष्ट्रीय उद्यान तथा एक अभ्यारण्य सहित कुल सात राष्ट्रीय उद्यान और अभ्यारण्य इस योजना में के शामिल हो चुके हैं। और कौन कौन से शामिल है? तो देखिए यहाँ पर जो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है यह आपका प्रोजेक्ट टाइगर में शामिल है। उसके बाद जो आपका बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान आएगा वह भी जो है आपका इसमें शामिल है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान वह भी जो है आपका शामिल है। साथ ही जो पन्ना राष्ट्रीय उद्यान है वह भी आपका इसके अंतर्गत शामिल है। साथ ही सतपुड़ा जो राष्ट्रीय उद्यान है वह भी आपका इसके अंतर्गत शामिल है। वही जो वन विहार राष्ट्रीय उद्यान है वह भी आपका प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत शामिल है। तो ये अच्छे आपके राष्ट्रीय उद्यान जो कि इसके अंतर्गत शामिल है। वहीं एक अभ्यारण्य कौन सा है? तो वह है आपका रातापानी अभ्यारण्य जो कि आपका रायसेन जिले में स्थित है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि निम्नलिखित में से कौन सा अभ्यारण्य प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आपका शामिल किया गया? तो वह है आपका रातापानी अभ्यारण्य। और कहाँ पर है? तो आपका रायसेन जिले में स्थित है। और 2010 में इसे जो है प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत जो है आपका शामिल किया गया था। तो यह डेट हमारे लिए इंपॉर्टेंट बनती है और यह किस जिले में स्थित है ये दोनों इंपॉर्टेंट बनते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर कि डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थापित किया गया? चार ऑप्शन है डिंडोरी, धार, मंडला या झाबुआ। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है धार जिले में डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान जो है आपका स्थापित किया गया है। करोड़ों वर्ष पूर्व पृथ्वी से विलुप्त हो चुके डायनासोर के अंडों के जीवाश्म मध्य प्रदेश के धार जिले में खोजे गए हैं, जिनके संरक्षण के लिए प्रदेश के धार जिले में बाघ के निकट डायनासोर जीवाश्म राष्ट्रीय उद्यान आपका स्थापित किया गया है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, इंदिरा इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी पार्क किस राष्ट्रीय उद्यान का नाम है? तो जो पेंच राष्ट्रीय उद्यान है इसी को जो है इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी जो है आपका जाना जाता है। पेंच रुडयार्ड किपलिंग की विश्व प्रसिद्ध पुस्तक the jungle book का कथा क्षेत्र रहा है। मध्य प्रदेश का पेंच राष्ट्रीय उद्यान का नाम अब इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान कर दिया गया है। तो इसको जो है अब आपका इंदिरा गांधी प्रियदर्शनी राष्ट्रीय उद्यान के नाम से भी आपका जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है, मध्य प्रदेश का प्रथम सर्प उद्यान आपका कहाँ स्थापित किया गया? चार ऑप्शन है भोपाल, पन्ना, रीवा या मंडला। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है बनता है भोपाल में मध्य प्रदेश का प्रथम सर्प उद्यान आपका स्थापित किया गया है। मध्य प्रदेश में अपनी तरह के पहले सर्प उद्यान की स्थापना प्रदेश की राजधानी भोपाल में की जा रही है। इस सर्प उद्यान की योजना भोपाल नगर निगम के द्वारा जो है आपकी तैयार की गई है।
अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं कि मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में वन्य जीवों को गोद लेने की योजना आपकी प्रारंभ की गई है। चार ऑप्शन है कान्हा किसली, बांधवगढ़, सतपुड़ा या वन विहार। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है ऑप्शन डी, मध्य प्रदेश का जो वन विहार राष्ट्रीय उद्यान है यहाँ पर वन्य जीवों को गोद लेने की जो योजना है वह प्रारंभ की गई थी। यानी कि अब यहाँ पर व्यक्ति आके जीवों को या जानवरों को जो है आपका गोद ले सकते हैं। मध्य प्रदेश सरकार द्वारा आम लोगों के दिल में वन्य प्राणियों के लिए स्नेह व जागरूकता बढ़ाने के लिए वन प्राणियों को गोद लेने की योजना भोपाल के वन विहार राष्ट्रीय उद्यान में आपकी प्रारंभ की है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान की बात करें कि इसकी स्थापना कब हुई, 1979 में इसकी स्थापना हुई और कहाँ पर स्थित है आपका भोपाल में जो है यह आपका स्थित है। यह जो है आपका जू भी है। साथ ही यहाँ पर जो वन्य जीव होते हैं जिनको चोट वगैरह लग जाती है तो उनका जो उपचार भी है आपका यहीं पर किया जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान को I S O 9001 2008 award award जो प्रमाण पत्र है वह मिला है। तो यह भी जो है वन विहार राष्ट्रीय उद्यान को आपका दिया गया है। वन विहार राष्ट्रीय उद्यान को प्रतिष्ठित I S O 9001 2008 award पर अवार्ड प्रमाण पत्र जो है आपका दिया गया है। ऐसा माना जा रहा है कि यह प्रमाण पत्र प्राप्त करने वाला वन विहार जो है देश का पहला राष्ट्रीय उद्यान आपका है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है। चार ऑप्शन है कान्हा किसली, बांधवगढ़, पन्ना या सतपुड़ा। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान। मध्य प्रदेश का वर्तमान में सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। वहीं अगर आपसे पूछा जाए कि विभाजन के पूर्व यानी कि मध्य प्रदेश का जब विभाजन नहीं हुआ था उसके पूर्व मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा था, तो वह था आपका संजय राष्ट्रीय उद्यान, जिसके जिसको कि आपका डुबरी राष्ट्रीय उद्यान जो है इसका आपका पुराना नाम था। तो इन दोनों में आप कंफ्यूजन मत होइएगा। चलिए देख लेते हैं इससे जुड़ी कुछ और जानकारी। तो मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान है, जिसका जो आपका क्षेत्रफल है 940 वर्ग किलोमीटर में फैला है। पहले संजय राष्ट्रीय उद्यान सबसे बड़ा था, जिसका अधिकांश भाग छत्तीसगढ़ में जाने से कान्हा सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान आपका बन गया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि मध्य प्रदेश में जैव मंडलीय आरक्षित क्षेत्र आपके कहाँ है। चार ऑप्शन है बांधवगढ़, शिवपुरी, पंचमढ़ी या छतरपुर। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन सी, पंचमढ़ी में मध्य प्रदेश का जो जैव मंडल आरक्षित क्षेत्र है आपका स्थित है। तो मध्य प्रदेश के एकमात्र हिल स्टेशन के नाम विख्यात पंचमढ़ी में प्रदेश का जैवमंडलीय आरक्षित क्षेत्र आपका घोषित किया गया है। हाल ही में प्रदेश के पंचमढ़ी को यूनेस्को की विश्व धरोहर सूची के वन्य प्राणी संरक्षण सूची में आपका शामिल किया गया है। पंचमढ़ी को मध्य प्रदेश को प्रदेश की ग्रीष्मकालीन राजधानी भी जो आपका कहा जाता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि सतपुड़ा राष्ट्रीय जीव उद्यान किस जिले में आपका स्थित है। चार ऑप्शन है मंडला, शहडोल, होशंगाबाद या टीकमगढ़। तो जो सतपुड़ा राष्ट्रीय उद्यान है आपका मध्य प्रदेश के होशंगाबाद जिले में आपका स्थित है। और इसकी स्थापना की बात करें तो 1983 में इसकी आपकी स्थापना हुई थी। इसका क्षेत्रफल 528 वर्ग किलोमीटर है और इसे वर्ष 1999-2000 में प्रोजेक्ट टाइगर के अंतर्गत आपका शामिल किया गया है।
अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पर कि संजय राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश के निम्न में से किस जिले में आता है। चार ऑप्शन है सबलपुर सॉरी जबलपुर, सीधी, नरसिंहपुर या छिंदवाड़ा। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है ऑप्शन बी, सीधी जिले में आपका जो संजय राष्ट्रीय उद्यान है वह आपका स्थित है। देख लीजिए इससे जुड़ी जानकारी, संजय राष्ट्रीय उद्यान अविभाजित मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान था, लेकिन छत्तीसगढ़ के विभाजन के बाद इसका अधिकांश हिस्सा छत्तीसगढ़ में आपका चला गया है। शेष हिस्सा मध्य प्रदेश के सीधी जिले में आता है। इसे 1981 में राष्ट्रीय उद्यान घोषित किया गया तथा 2008 में प्रोजेक्ट टाइगर में इसका आपका शामिल किया गया। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि सांख्य सागर झील किस राष्ट्रीय उद्यान में है। चार ऑप्शन है पन्ना राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, संजय राष्ट्रीय उद्यान या बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है माधव राष्ट्रीय उद्यान में आपके सांख्य सागर झील स्थित है। और यह इसकी स्थापना कब की गई तो 1958 में माधव राष्ट्रीय उद्यान की आपकी स्थापना की गई थी। और यह जो है आपका मध्य प्रदेश के शिवपुरी जिले में स्थित है और यहीं पर आपके सांख्य सागर झील भी जो है स्थित है। तो साथ ही यहाँ पर देखिए जॉर्ज केसल नामक भवन भी जो है आपका यहीं पर स्थित है। और इसका क्षेत्रफल की बात करें तो 375 वर्ग किलोमीटर में यह जो आपका राष्ट्रीय उद्यान है माधव राष्ट्रीय उद्यान फैला हुआ है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है कि प्रथम जीवित सफेद बाघ किस जंगल में आपका पकड़ा गया था। चार ऑप्शन है साइबेरिया, कार्बेट पार्क, अवंती या रीवा। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वह बनता है जो रीवा जिले के जंगल थे वहां पर जो है प्रथम जीवित जीवित बाघ जो है आपका पकड़ा गया था, सफेद बाघ। मध्य प्रदेश का रीवा जिला सफेद बाघों के लिए प्रसिद्ध है। रीवा के जंगल जंगलों से ही प्रथम सफेद प्रथम सफेद जीवित बाघ जो है आपका पकड़ा गया था। पूर्व रीवा स्टेट के महाराजा द्वारा 1950 में विश्व प्रसिद्ध सफेद बाघ मोहन को जो है यहीं के जंगलों से आपका जो है ढूंढा गया था। वहीं मध्य प्रदेश का जो आपका सतना जिला है यहाँ पर जो है आपके विश्व की पहले टाइगर सफारी जो है स्थापित की गई है। और यहाँ पर भी कहाँ पर तो मुकुंदपुर नामक जो जगह है वहाँ पर जो है आपके विश्व की पहली टाइगर सफारी जो है आपकी स्थापित की गई है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है और आज के इस वीडियो का हमारा लास्ट क्वेश्चन है कि मध्य प्रदेश का कौन सा क्षेत्र है सफेद बाघों के लिए आपका जाना जाता है। चार ऑप्शन है रोहिलखंड, बघेलखंड, मालवा या निमाड़। तो इसका आपका जो राइट आंसर बनता है वो बनता है बघेलखंड वाला जो क्षेत्र है सफेद बाघों के लिए आपका जाना जाता है। साथ ही देखिए बाघों की यहाँ पर बात आई है तो इससे जुड़ी कुछ प्रमुख जानकारियाँ यहाँ पर आपको बता देते हैं, या जो बाघों की गणना हुई थी उससे संबंधित कुछ प्रमुख जानकारियाँ यहाँ पर आप देख लीजिए। तो देखिए जो बाघ गणना आई थी वो आई थी आपकी 2018 की, और इसके अनुसार आपके पूरे देश भर में जो है 2967 जो है आपके बाघ थे। तो जो 2018 की आपकी जो जनगणना आई थी उसके अनुसार 2967 जो है आपके टोटल इंडिया में बाघ थे। और सबसे ज़्यादा जो बाघ है आपके कहाँ पर है तो मध्य प्रदेश में पाए गए थे। कितने थे? 526 थे। इसके बाद जो है आपका दूसरा स्थान आता है कर्नाटक का, उसके अंतर्गत 524 बाघ थे। और तीसरा स्थान आता है आपका उत्तराखंड का। तो इस प्रकार पहले स्थान पर मध्य प्रदेश था, दूसरे स्थान पर कर्नाटक था और तीसरे स्थान पर जो है आपका उत्तराखंड था। तो यह जो है बाघ से जुड़ी जानकारी थी।
साथ ही मध्य प्रदेश को जो है आपका बाघ स्टेट या टाइगर स्टेट के नाम से भी जो है आपका इसको जाना जाता है। साथ ही आपकी जानकारी के लिए बता दें कि प्रतिवर्ष उनतीस जुलाई को जो है आपका बाघ दिवस भी मनाया जाता है। उनतीस जुलाई को जो है आपका बाघ दिवस भी मनाया जाता है। वहीं अगर बाघों की यहाँ पर बात करें कि सर्वाधिक बाघ मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में आपके पाए जाते हैं तो कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में सर्वाधिक बाघों की संख्या आपको मिलेगी। वहीं अगर आपसे पूछ लिया जाए कि मध्य प्रदेश के किस राष्ट्रीय उद्यान में बाघों का घनत्व अधिक है तो मध्य प्रदेश का जो बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान है वहाँ पर बाघों का घनत्व जो है आपको सर्वाधिक मिलेगा। तो यह था हमारा आज का सेशन। आज का हमारा जो है जो वीडियो है आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। साथ ही इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और इसी प्रकार के डेली वीडियो पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही बेल नोटिफिकेशन भी ऑन करके रखिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो आप तक पहुंच जाए। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you very much.